इधर अंबाला में गृह मंत्री का जनता दरबार जारी है। दरबार में शिकायत लेकर फरियादी पहुंचे हैं। anil vij सुन रहे हैं लोगों की शिकायतें और 1 बजे तक आई शिकायतों का ही निपटारा किया जाएगा। जनता दरबार में हजारों की भीड़ उमड़ी है। तो अंबाला में गृह मंत्री anil vij का जनता दरबार एक बार फिर से लगा है, हर शनिवार की तरह, और भारी तादाद में लोग वहां पर पहुंचे हैं। दरबार में शिकायत लेकर फरियादी पहुंचे हैं और 1 बजे तक जो फरियादी पहुंचे हैं उनकी ही शिकायतें सुनी जाएगी और उनका ही निपटारा किया जाएगा। तो हर बार की तरह इस बार भी शनिवार को anil vij का जनता दरबार लगा है और भारी तादाद में हर बार लोग पहुंचते हैं और यही वजह है कि इस बार भी लोग पहुंचे हैं, क्योंकि उन्हें ये उम्मीद है कि इस बार जनता दरबार में पहुंचेंगे तो उनकी जो समस्या है उसका निपटारा भी तुरंत किया जाएगा, जिसे लेकर हर बार की तरह इस बार भी फरियादी पहुंचे हैं। ये तस्वीरें भी सामने आई है जहां भारी भीड़ देखने को मिल रही है। तो anil vij लोगों की शिकायतें सुन रहे हैं और तुरंत ही उन समस्याओं का निपटारा भी किया जा रहा है। और जो लोग हैं वो काफी लंबे समय से अपनी शिकायतें कर रहे हैं और उनका कोई समाधान नहीं निकल पा रहा है, जिसे लेकर फटकार भी अधिकारियों की लगाई जाती है। लेकिन इस बार आखिर किन किन अधिकारियों की फटकार लगती है, क्या ऐसी भी तस्वीर निकलकर सामने आती है, इस पर भी नजर बनी रहेगी। लेकिन काफी खास ये जनता दरबार रहता है anil vij का, जहां लोगों को काफी उम्मीदें बनी रहती है। और नरेश सैनी हमारे संवाददाता तमाम जानकारी के साथ फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। नरेश, anil vij का जनता दरबार अभी भी जारी है, क्या कुछ वहां से ताजा तस्वीरें निकलकर सामने आ रही है?
जी बिल्कुल, देखिए आज हर शनिवार की तरह इस बार भी जो गृह मंत्री anil vij का जनता दरबार है वो लगा हुआ है और इसको लेकर पूरे प्रदेश से हजारों की संख्या में जो फरियादी हैं अपनी फरियाद लेकर यहाँ पर पहुंचे हैं और गृह मंत्री ने सभी की जो समस्याएं सुनते हुए उनके समाधान के लिए संबंधित अधिकारियों को निर्देश भी दे रहे हैं। और इसके साथ ही आज 2-3 मामले पुलिस विभाग के भी आए जिन्होंने अपनी शिकायत गृह मंत्री anil vij के सामने रखी और इसमें एक सब इंस्पेक्टर भी आया जिसने अपनी समस्या रखी। और इसके साथ ही अगर पुलिस वालों की सुनवाई नहीं हो रही तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आम लोगों की क्या सुनवाई होती होगी। तो इसको लेकर कहीं ना कहीं गृह मंत्री anil vij सख्त भी दिखाई देते हैं और कई बड़े अधिकारियों को भी वो अपने जो है लताड़ लगाते हैं और कह सकते हैं कि आज फिर भी कई अधिकारियों को लताड़ लगने वाली है। जी
बिल्कुल। और देखिए, और यही वजह है कि लोगों को काफी उम्मीदें इस जनता दरबार से रहती है। नरेश, ये भी बताइए कि आज जो लोग पहुंचे हैं कहां कहां से पहुंचे हैं और उनकी किस तरीके की समस्या?
जी बिल्कुल, देखिए आज पूरे प्रदेश से हजारों की संख्या में अंबाला कैंट PWD rest house में जो गृह मंत्री anil vij का जनता दरबार है वहां पर पहुंचे हैं और कह सकते हैं कि जो एक विश्वास गृह मंत्री anil vij पर लोगों का है उसी के चलते जो भीड़ है वो हर हफ्ते लगातार बढ़ती जा रही है और इसको लेकर कहीं ना कहीं गृह मंत्री anil vij उनकी समस्या का समाधान भी करते हैं और इसी को लेकर जो फरियादी हैं वो अपनी फरियाद लेकर यहाँ पर पहुंचते हैं। और कह सकते हैं कि पूरे प्रदेश के कोने कोने से आज जो सुबह से ही यहाँ पर लोग आने शुरू हो गए थे और कह सकते हैं कि जब दिन निकला तब से यहाँ पर आने लोग शुरू हो गए थे। जी
बिल्कुल, और नरेश देखिए, हर बार ये जो तस्वीर वहां से जनता दरबार से निकलकर सामने आती है कि जो अधिकारी हैं लापरवाह हैं, उन्हें फटकार भी लगाई जाती है, तो क्या इसके बाद जो है अधिकारियों में कोई सख्ती नजर आती है? क्या जिस तरीके से वो बेपरवाह नजर आते हैं, क्या इसके बाद तस्वीर बदलती हुई नजर आती है वहां पर?
जी बिल्कुल, देखिए जैसा कि आज लोगों का साफ तौर पर कहना था कि अगर गृह मंत्री anil vij को प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाया जाए तो ये जो समस्या हैं ये वो सब हल कर देंगे। और इसी को लेकर उनके समर्थन में जो नारे भी लगे हैं कि वह गृह मंत्री anil vij को मुख्यमंत्री बनाया जाए। और इसको लेकर क्या कह सकते हैं कि एक जो छवि लोगों के बीच में गृह मंत्री anil vij की है वो कहीं ना कहीं लोग उसको साफ तौर पर हैं कि अगर गृह मंत्री anil vij को मुख्यमंत्री बनाया जाएगा तो कहीं ना कहीं ये समस्याएं जो यहाँ पर आ रही है ये कम होंगी। जी।
ठीक है, बहुत शुक्रिया नरेश तमाम जानकारी के लिए।